हेलो एवरिवन, गेट माई उनिवर्सिटी टीम के तरप से मैं आज आपके लिए लेकर क्या हूँ, डिम्डी उनिवर्सिटी नीट योजी 2020 से रेलेटेट बहुत ही महत्मण वीडियो जहापे मैं आपके साथ में इलिजिबिलिटी, कट आफ, सीट मैट्रिक्स और पॉसेस डिसकस करूँगा, आई सबसे पहले ये जानते हैं कि डिम्डी उनिवर्सिटी होता क्या है, डिम्डी उनिवर्सिटी कैसी इंस्टिटीशन है, जो कि UGC और मिनिस्ट्र अफ हुमन रिसोर्स डेफलोप्मेंट द्वारा रिकोगनाईज्ड ऑर्टोनमस के लिए, आपको डॉक्मेंट वेरिफाई कराना है, आपके कॉलिज में रिपोर्टिंग के टाइम पे, टोटल 42 टिम्डी उनिवर्सिटी के कॉलिजज़ है, जो MBBS प्रोग्राम ऑफर करते हैं, जिनमें 7200 सीटे हैं, चार राउंड होते हैं, राउंड वन, राउंड टू, मॉप अप और इस्ट्रे, जिनमें राउंड वन, राउंड टू और मॉप अप एम सीटे अगर रह जाती हैं, तो डिस्पेक्टिव कॉलिज द्वारा कंडग करा जाता है, ओफ लाइन, काटेगरी का रिजर्वेशन अपलाई होता है, यहांके अलाट्मेंट प्रोशेस में हमारी कंपनी गेटमाई अनुवसिटी जो कि अंडिय की लीडिंग, ISO 9001-2015 Certified Education Consultancy Farm में, हमने पिछले कई सालों से सक्सेस्पुली काउंसलिंग और अदमेशन गाइडेंस प्रोवाइड किया है, इंडियन अब्रॉट के मेडिकल काउंसलिंग प्रोशेस में, तो हमारी तीम क कोई भी फैक्टर अपलाई नहीं होता है, आप किसी भी स्टेट से आप बिलॉंग करते हैं, यह ओपन सीट हैं, आप अपलाई कर सकते हैं, MCC के तुरू, मिनिमम् 17 साल और मैक्सम् 25 साल का एज लिमिट रखा गया है, आपको निट क्वालिफाय करना जरूरी है, वो भी मिन 40% होने चाहिए, अगर आप जनरल करेग्री से बिलॉंग कर रहे हैं, और 40% OBC, SC, ST से बिलॉंग करते हैं, तो, कॉंसलिंग की प्रॉसे इस तरीके से हैं, सबसे पहले आपको आपको ऑनलाई अपलाई करना है, www.mcc.nick.in के साइट पे आपको 5000 रुपय रेस्ट्रेशन का च मिट करिए, अगर आप चाहते हैं, तो आप भेटर कॉलेज के लिए, अब ग्रेडेशन के लिए, 2nd round में रियपीर हो सकते हैं, अगर आपको कोई भी सीट अलॉट नहीं हुए है, तो आप फिर से रियपीर हुए है, 2nd round के कॉंसलिंग प्रॉसेस में, आपको रिफॉंड ब मेडिकल साइंस में 100 सीटे हैं, इसकी परणम फीज है 12,00, और जनरल कर्टेगरी की कट ओफ जो गई थी, वो 23,124 की गई थी, कस्तुर्भा मेडिकल कॉलेज जो की मनिपाल में हैं, इनमें 250 सीटे हैं, परणम फीज है 13,10,000, 25,915 का जनरल का कट ओफ गया था, कस्तुर्भा मे मेडिकल कॉलेज जिसे पीम सलोनी के नाम से जाना जाता है, इनमें 200 सीटे हैं, 12,75,000 परणम का फीज स्ट्रक्चर है, और जनरल कर्टेगरी के लिए कट ओफ 49,903 की गई थी, केस हेगरे मेडिकल अकाडमी, जो की मैगलोर में है, इसके 1500 सीटे हैं, 14,35,000 परणम की फीज है इनमें 57,89 की कट ओफ गए थी, जनरल कर्टेगरी के लिए, जवाहलार नहरू मेडिकल कॉलेज जो की बलगाओं में हैं, इनमें 200 सीटे हैं, 15,24,000 परणम की फीज स्ट्रक्चर है, 65,580,000 का कट ओफ गया था, जनरल कर्टेगरी के लिए, अमरिता इंस्टिटिट्रों मेड साइंस जो की गड़ला में है, इनमें कोची 18,00,000 परणम का फीज स्ट्रक्चर हैं, और सीटे 100 हैं, जनरल कर्टेगरी के लिए कट ओफ 75,635 का गया था, स्रीदेवराज URS मेडिकल कॉलेज जो की कोलार में है, इनमें 1,500 सीटे हैं, 14,50,000 का परणम का फीज स्ट्रक्चर है 89,812 का जनरल कर्टेगरी के लिए कट ओफ गया था, कलिंगा इंस्टिटूट अब मेडिकल साइंस में 1,500 सीटे हैं, और 6,00,000,000 परणम का फीज स्ट्रक्चर हैं, 86,382 का कट ओफ गया था, जनरल कर्टेगरी के लिए, स्री सिधारता एकेडमी अफ हायर एड़केशन जो क काफी फेमस उनिवस्टी है, इनमें 250 सीटे हैं, 22,00,000 परणम का फीज स्ट्रक्चर हैं, और 1,24,962 का जनरल कर्टेगरी का कट ओफ गया था, इंस्टिटूट अब मेडिकल साइंस जो कि भुबनिश्वर में है, उडिसा में, इनमें 1,500 सीटे हैं, 17,90,000 का परणम फीज स् के लिए, स्री सिधाता अकेडमी और फायर एडुकेशन, SSMC टुमकूर, इसमें 1,500 सीटे हैं, 15,65,750 परणम का फीज स्ट्रक्चर हैं, एक लाग की 9,029 का कट ओफ गया था, जनरल कर्टेगरी के लिए, BLD बीजापूर में 1,500 सीटे हैं, 17,00,000 परणम का फीज स्ट्रक्चर है, 1,54,625 का कट ओफ गया था, जनरल कर्टेगर के लिए, MGM Medical College मुंबई में 1,500 सीटे हैं, 20,00,000 परणम फीज स्ट्रक्चर हैं, 1,56,724 का कट ओफ गया था, MM Institute of Medical Science में 1,500 सीटे हैं, 15,00,000 परणम फीज स्ट्रक्चर हैं, 1,57,570 का कट ओफ गया था, भारतिय विद्यापी जो की पूने में है, इनमें 1,500 सीटे हैं, 18,43,000 परणम का कट ओफ गया था, सवीदा Medical College में 1,500 सीटे हैं, 22,00,000 परणम का कट ओफ गया था, दत्ता मेगे वर्धा में 1,500 सीटे हैं, 17,15,000 का परणम फीज स्ट्रक्चर हैं, 1,73,842 का कट ओफ गया था, स्रीबालाजी विद्यापीर जो की पॉन्डेचेरी में, इनमें 2,500 सीटे हैं, 2,8,909 का कट ओफ गया था, जनरल कट ओफ गया था, बारतिय विद्यापीट जो की सांगली में हैं, 1,500 सीटे हैं, 17,30,000 परणम का कट ओफ गया था, जनरल कट ओफ गया था, जनरल कट ओफ गया था, विनायका मिसन में, इनमें 100 सीटे हैं, 20,00,000 परणम का कट ओफ गया था, जनरल कट ओफ गया था, 18,87,000 का कट ओफ गया था, विनायका मिसन पॉंडिचेरी में, जो कॉलेज हैं, उनमें 100 सीटे हैं, 18,00,000 परणम का कट ओफ गया था, जनरल कट ओफ गया था, डॉक्टर डीवाई पार्टिल मुंबई में 200 सीटे हैं, 25,00,000 परणम का कट ओफ गया था, जनरल कट ओफ गया था, जनरल कट ओफ गयरी के लिए, डीवाई पार्टिल कोलहपूर में जो कॉलेज हैं, इनमें 500 सीटे हैं, 20,60,000 परणम का कट ओफ गया था, 3,28,800 का कट ओफ गया था, आरुप उड़ाई जो की पॉंडिचीरी में मेडिकल कॉलेज है, इनमें 100 सीटे हैं, 19,50,000 परणम का कट ओफ गया था, 3,45 का कट ओफ गया था, जेनल के डेगरी के लिए, डीवाई पार्टिल पूने में 200 सीटे हैं, 22,00,000 परणम का कट ओफ गया था, जो की पॉंडिचीरी में 1,500 सीटे हैं, 21,50,000 का परणम का फीज स्ट्रक्चर हैं, 4,47,541 का कट ओफ गया था, जेनल के डेगरी के लिए, S.B.K.S. जो की गुजरात के वदोदरा में हैं, इनमें 1,500 सीटे हैं, 15,95,000 परणम का फीज स्ट्रक्चर हैं, 4,85,396 का कट ओफ गया था, जेनल के डेगरी के लिए, संतोस मिडिकल कॉलेजों की युत्तर परणम का फीज स्ट्रक्चर हैं, इनमें 100 सीटे, 24,00,000 परणम का फीज स्ट्रक्चर हैं, 4,99,495 का कट ओफ गया था, तो दोस्तों ये था पार्ट वन, इस वीडियो का पार्ट तू जरूर देखिएगा, जहां पे हम आपके साथ में Penalty, Bond और Bank Guarantee से Related सारी Information शेयर करेंगे, आप लोगों को ये बता दूँ कि Dimmed Universities में Admission लेने के लिए आपके लिए बहुत जरूरी है कि आप Penalty, Bond और Bank Guarantee की सारी Information को Detail में जानी है, और साथ ही हम आपको अपनी Detail Observations आपके साथ में शेयर करेंगे, जो आपके Decision Making में काम आएगा.